हेलो स्टूडेंट, मैं विकास आप सभी का Examमंथन24x7 यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। तो लास्ट वीडियो के अंतर्गत हमने एक वीडियो हम पर्यावरण पर कर चुके हैं, ये हमारी पर्यावरण के ऊपर दूसरी वीडियो है जिसके अंतर्गत हम जैवमंडल यानी जलमंडल, स्थलमंडल, वायुमंडल, जीवमंडल और जैव भू रासायनिक चक्र पर बात करने वाले हैं। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो रहा, रहेगा वो रहेगा टीचिंग एग्जाम्स के लिए, यानी सी टेट, यूपी टेट और जितने भी हमारे टीचिंग एग्जाम होते हैं, ना कि स्टेट, सभी स्टेटों के लिए, ना कि यूपी स्पेशल। टीचिंग एग्जाम के अलावा पर्यावरण को टीचिंग एग्जाम में तो एक पर्यावरण अलग सब्जेक्ट दे दिया गया है, लेकिन जो पर्यावरण है ये गवर्नमेंट एग्जाम के लिए एक हमारा ज्योग्राफी के अंतर्गत इंक्लूड होता है, लेकिन किसी किसी गवर्नमेंट एग्जाम में इसे बिल्कुल अलग रखा जाता है। यानी ये ना केवल टीचिंग एग्जाम के लिए बल्कि जितने भी हमारे गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। हम अलग इसे इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि जितना हम अलग करके पढ़ेंगे चीज़ों को उतने हम ज़्यादा क्वेश्चन खुद से बना सकते हैं और एग्जाम में अटेम्प्ट करने की उम्मीद भी उतनी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो आज का हम टॉपिक शुरू करते हैं जिसके अंतर्गत हम सबसे पहले समझते हैं क्या स्थलमंडल है, क्या जैवमंडल है, क्या वायुमंडल है, क्या जीवमंडल है। उसके बाद हम जैव भू रासायनिक चक्र पर बात करेंगे, उसके बाद देखेंगे पर्यावरण के घटक क्या क्या हैं, मतलब किससे मिलकर पर्यावरण हमारा बनता है। सबसे पहले हम यही देख लेते हैं कि हमारा आखिरकार पर्यावरण मतलब जो बनता है वो किस किस चीज़ों से मिलकर बनता है। सबसे पहले देखते हैं पर्यावरण। पर्यावरण हमारा दो चीज़ों से मिलकर बना है, एक जैविक घटक, एक अजैविक घटक। सबसे पहले बात करते हैं अजैविक घटक। जो हमारा अजैविक घटक है, जैसे कि नाम से पता चल रहा है अजैविक मतलब जिसमें जीवन ना हो, अजैविक मतलब जिसमें जीवन ना हो। अब आपका आंसर होगा अजैविक में कौन कौन से आएंगे, तो अजैविक में हमारे जलमंडल, वायुमंडल, स्थलमंडल। जीवन ना समझकर आप ये समझिए कि जो अपनी वृद्धि ना कर रहे हो समय के साथ, वो क्या होंगे हमारे, वो होंगे हमारे अजैविक घटक। वृद्धि का मतलब उनके वो सांस ना लेते हो, वो उनके शरीर में वृद्धि ना होता। वृद्धि का मतलब ना कि अपनी लंबाई से होता है, वृद्धि का मतलब होता है कि उनके अंदर क्रियाएं ना हो रही हों, वो होता हमारा अजैविक घटक। फॉर एग्जाम्पल के लिए जलमंडल, स्थलमंडल, वायुमंडल। अब आप समझिए, ऐसा तो नहीं है कि हमने एक गिलास पानी रखा और दो घंटे बाद वो बढ़कर दो गिलास हो गया, फिर डेढ़ गिलास हो गया, नहीं, इसमें कभी भी वृद्धि नहीं हो सकती। जितना है उतना रहेगा, जितना है उतना रहेगा। हाँ, हमें ऊर्जा देता है ये हम मान सकते हैं, लेकिन इसमें कभी भी वृद्धि नहीं होती है। जब वृद्धि नहीं होती है इसे कहेंगे पर्यावरण का अजैविक घटक। दूसरा है इस वायुमंडल। क्या वायु में वृद्धि होती है? आप एक, आप सिलेंडर में, सिलेंडर में क्या है, वो जो हमारी सिलेंडर में गैस है वो भी तो एक वायु है। क्या उस सिलेंडर रखा रखा बढ़ता रहता है? नहीं, नहीं बढ़ता ना। अगर सोलह लीटर गैस है तो उसमें सोलह लीटर रहेगी, क्यों? क्योंकि उसमें वृद्धि नहीं होती है। तो हमारा वायुमंडल भी इसी के अंतर्गत आता है, अजैविक घटक के अंतर्गत। तीसरा जो है वो है स्थलमंडल। ना ही हमारी जमीन बढ़ती है। ऐसा तो नहीं है आप पे आज दस बीघा जमीन है और आने वाले टाइम में आप पे बीस बीघा हो जाए, चालीस बीघा हो जाए, नहीं। तो ये होते हैं हमारे पर्यावरण के अजैविक घटक, जिनमें वृद्धि ना हो समय के साथ, वो होंगे अजैविक घटक। दूसरे होते हैं जैविक घटक। जैविक घटक के अंतर्गत हमारे जो आते हैं वो है वनस्पति, पहली चीज आती है वनस्पति, दूसरा आता है हमारा अपघटक और तीसरा आता है हमारा जंतु जगत। जितना भी हमारा जंतु जगत है, एक एक को समझिए। सबसे पहले समझते हैं वनस्पति। वनस्पति यानी पेड़ पौधे, जितने भी पेड़ पौधे हैं, घास फूस जितनी भी है, ये सभी वनस्पतियों के अंतर्गत आती है। आप सबसे अच्छा एग्जाम्पल ले लीजिए, आप घास है, समय के साथ वृद्धि हो रही है नहीं, चाहे वो वृद्धि लाखों सालों, करोड़ों, अरबों सालों में क्यों ना हो, लेकिन वृद्धि तो हो रही है ना। हालांकि इतना टाइम नहीं लग रहा, लेकिन वृद्धि हो चाहे कितने भी समय में हो, वो समय के साथ अपनी लंबाई या फिर अपने अंदर क्रियाएं कर रहे हो, वो होंगे जैविक घटक जिसमें जीवन हो। घास है, आज आप, आज आपने देखा होगा इतनी बड़ी है, अगर आने वाले टाइम में अभी बारिश होनी शुरू हो जाए, दो तीन दिन बारिश पड़े, तो आप देखोगे कि तो बहुत ज्यादा घासें हो जाती हैं साइड में। तो ये सभी जैविक घटक हैं पर्यावरण के, क्योंकि इनमें समय के साथ वृद्धि हो रही है। दूसरा जो है वो है अपघटक। अपघटक का मतलब क्या होता है, आपने देखा होगा कि सड़क के सहारे कुत्ते वगैरह मरे पड़े हुए होते हैं, ठीक है, लेकिन उन्हें खा, उनके अंदर कीड़े पड़े हुए होते हैं, उन्हें कीड़े खा रहे होते हैं। जब आप देखोगे शुरुआत में जब कुत्ता मरा पड़ा होगा तो आप देखोगे कि उसे हल छोटे छोटे कीड़े खा रहे होंगे, लेकिन कुछ दिन बाद देखोगे तो वो उन कीड़ों ने उसे जमीन में मिला दिया होगा, जमीन में मिला दिया होगा। इन्हें कहते हैं अपघटक, यानी जो अपघटन कर दें, तोड़ दें। तो जैविक जो हमारे ये होते हैं अपघटक होते हैं, वो क्या करते हैं, जो हमारी सड़ी गली चीजों हैं उन्हें खत्म कर देते हैं और उन्हें दोबारा से जमीन में मिला देते हैं, ठीक है। ये होते हैं अपघटक, छोटे छोटे कीड़े। नेक्स्ट है जंतु जगत। जंतु जगत के अंदर मनुष्य भी आता है, सभी जीव जंतु भी आते हैं। ये होता है जंतु जगत। अब सबसे पहले अब बात करते हैं क्या है जलमंडल, क्या है स्थलमंडल और क्या है हमारा वायुमंडल। देखो, जो मुख्य भूमि का भाग होता है, जिस पर हम खड़े हैं, जिस पर हम मौजूद हैं, वो है हमारा स्थलमंडल, ठीक है, जिस पर हमारे पेड़ पौधे, वनस्पतियां और जीव जंतु पाए जाते हैं, जिस पर हमारे वनस्पतियां, जीव जंतु व पौधे पाए जाते हैं, वो है हमारा जीवमंडल। कौन सा? जीवमंडल। जो हमारा जीवमंडल होता है वो स्थलमंडल का ही भाग होता है, अधिकतर स्थलमंडल का ही भाग होता है। अधिकतर इसलिए बोला क्योंकि जीव यानी मछली भी तो हमारी जल में पाई जाती है, लेकिन अधिकतर तो जीवन पाया जाता है वो स्थल पर पाया जाता है, ठीक है। तो इसी कारण जो हमारे जीवमंडल है वो एक स्थलमंडल का भाग है। स्थलमंडल यानी जिस पर हम खड़े हैं वो स्थल ठोस भू भूभाग, वो है हमारा स्थल। जो वनस्पतियां पेड़ पौधे पाए जाएंगे वो होगा हमारा जीवमंडल, यानी यहां पर खरगोश, चूहे, कबूतर, ये क्या सभी क्या है, जीव, यानी हम भी तो एक जीव जंतुओं में आते हैं, ठीक है ना। उसके बाद है वायुमंडल। वायुमंडल सिंपल सी बात है, आपके चारों पास जो वायु का वातावरण है वो है हमारा वायुमंडल। क्या है? वायुमंडल। आप सांस ले रहे हो, किसमें ले रहे हो? वायुमंडल में, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट, सूर्य हमारा सबसे बड़ा स्रोत है किसका? जलमंडल, स्थलमंडल और वायुमंडल का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? हमारा सूर्य है। यही सबको ऊर्जा दे रहा है, यही सबको चला रहा है, ठीक है। यदि यहां से क्वेश्चन पूछा जाए कि हमारे पूरे पर्यावरण का, हमारे पूरे पर्यावरण का सबसे मुख्य बिंदु क्या है जो चला रहा है, तो आपका आंसर होगा वो है हमारा सूर्य, क्योंकि सूर्य सभी को ऊर्जा दे रहा है।
ठीक है, अब हम देखते हैं, तो अब हम समझते हैं जैव भू रासायनिक चक्र। आखिर जैव भू रासायनिक चक्र होता क्या है? चक्र का मतलब क्या होता है? चक्र का मतलब होता है कि जो चीज जिस स्थान से शुरू हुई वापस उसी स्थान पर आ जाए उसे कहते हैं चक्र। ठीक है, जैसे कि आप दौड़ते हैं, आप जिस स्थान से दौड़ेंगे वापस अगर उसी स्थान पर आएंगे उसे कहेंगे एक चक्कर या फिर चक्र। और जैव भू रासायनिक चक्र का मतलब क्या है? जैव मतलब जीव जंतु, भू मतलब भूमि और चक्र का मतलब चक्र, यानी जीव जंतु और भूमि का ऐसा चक्र जिस स्थान से शुरू हुआ वापस उसी स्थान पर आ जाए उसे कहेंगे जैव भू रासायनिक चक्र। आइए उसे ही समझते हैं। इसके अंतर्गत हमारे पांच चीजें आती हैं। पहला जो हमारा उत्पादक होगा यानी हमारी वनस्पतियां, दूसरा प्राथमिक उपभोक्ता, दूसरा द्वितीयक उपभोक्ता और तीसरा तृतीयक उपभोक्ता, और लास्ट जो होगा वो होगा अपघटक या फिर कीटे। आइए एक एक को समझते हैं। सबसे पहले एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं जिससे कि समझने में आपको आसानी हो। ठीक है, वनस्पतियां, सबसे पहली चीज जो होती है वो वनस्पति होती है, और वनस्पति इतना महत्वपूर्ण होता है जैव भू रासायनिक चक्र को पूरा करने के लिए, क्योंकि यहीं से शुरुआत होती है और यहीं से खत्म होता है जैव भू रासायनिक चक्र। मान लीजिए गाय है, एग्जाम्पल के लिए एक एग्जाम्पल बता रहा हूं, उसे सुनते जाना अच्छे से। मान लीजिए गाय है, गाय ने क्या खाया? घास फूस खाई, तो वो हुई शाकाहारी। क्या हुई? शाकाहारी। और शाकाहारी को कहेंगे हम प्राथमिक उपभोक्ता, यानी जो हमारी वनस्पति घास फूस पर जीवन व्यतीत करे उसे कहेंगे हम प्राथमिक उपभोक्ता। एग्जाम्पल के लिए गाय, गाय ने हमारी घास खाई, वो हुई हमारी प्राथमिक उपभोक्ता। अब मान लीजिए गाय की मृत्यु हो गई और उसे लोमड़ी ने खाया, उसे किसने खाया? लोमड़ी ने खाया। अब लोमड़ी हुई हमारी द्वितीयक उपभोक्ता, यानी ऐसे उपभोक्ता जो शाकाहारी मांस को खाएं। शाकाहारी मांस मतलब मांस तो हो लेकिन वो मांस ऐसे जीव या जंतु का हो जो पहले शाकाहारी हुआ हो, ठीक है, उसे कहेंगे द्वितीयक उपभोक्ता। अब आते हैं तृतीयक उपभोक्ता। मान लीजिए लोमड़ी मर गई, मान लीजिए लोमड़ी मर गई, लोमड़ी को खाया शेर ने, शेर होगा तृतीयक उपभोक्ता, यानी ऐसे उपभोक्ता जो मांस खाएं और ऐसा मांस खाएं जो उस जीव जंतु का हो जो पहले मांसाहारी रहा हो, शाकाहारी ना रहा हो, मांसाहारी रहा हो, उसे कहेंगे तृतीयक उपभोक्ता। जैसे कि हमारी लोमड़ी, लोमड़ी मांसाहारी थी पहले भी और बाद में जब मरी तो उसे शेर ने खाया, वो भी एक मांसाहारी था, यानी मांसाहारी मांस को खाने वाला तृतीयक उपभोक्ता। ठीक है, अब क्या होगा, अब शेर मर जाएगा, अब शेर मर जाएगा तो उसे कीट, छोटे छोटे कीट उस पर आकर उसे खाना शुरू कर देंगे। जब कीट उसे खाना शुरू कर देंगे तो कुछ समय बाद क्या होगा, वो उसे मिट्टी में मिला देंगे, यानी उसे पूरा खा जाएंगे और जो उसका शेष बची हड्डियां या फिर जो उनके खाने योग्य चीज नहीं होगी उसे मिट्टी में मिला देंगे। जब मिट्टी में मिला देंगे और मिट्टी से हमारे क्या बने, पेड़ पौधे बने। तो यानी जहां से हमारी शुरुआत हुई थी हम वहीं पर वापस आ गए। ये हुआ हमारा जैव भू रासायनिक चक्र। ठीक है, अब समझते हैं इसे मैप से।
सबसे पहले हमारी वनस्पतियां, इन्हें कहते हैं उत्पादक। अब इन्हें उत्पादक क्यों कहते हैं? क्योंकि सबसे अगर ये नहीं होती तो ये पूरा चक्र नहीं चल पाता। क्यों? क्योंकि अगर इसे टिड्डा नहीं खाता घास को, अगर घास नहीं होती तो इसे टिड्डा नहीं खा पाता, टिड्डा नहीं होता। जब टिड्डा नहीं होता तो उसे चूहा नहीं खा पाता, जब उसे चूहा नहीं खा पाता तो उसे बिल्ली या शेर नहीं खा पाते, ठीक है। और जब बिल्ली और शेर नहीं खा पाते, शेर और बिल्ली होते नहीं तो कीट नहीं होते, क्योंकि कीट क्या खाते हैं? मरी हुई चीजें खाते हैं। जब कीट नहीं होते तो मृदा में कौन चीजें पहुंचाता? तो ये चक्र ही नहीं चलता अगर हमारी वनस्पतियां नहीं होती। तो यहीं से शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं वनस्पतियां। वनस्पति यानी हरी, जो शाकाहारी खाने वाला कौन होगा? प्राथमिक उपभोक्ता, यानी टिड्डा व घोड़ा। इन्होंने क्या खाया? घास खाया। ये हुए हमारे प्राथमिक उपभोक्ता। अब टिड्डे को कौन खाएगा? चूहा ने खाया। टिड्डे को चूहे ने खाया। टिड्डा को चूहे ने खाया, चूहा हुआ मांसाहारी क्योंकि उसने टिड्डे को खाया। लेकिन टिड्डा हमारा कैसा रहा था? टिड्डा हमारा रहा था पहले शाकाहारी, यानी शाकाहारी जीव को खाने वाला जीव वो होगा हमारा मांसाहारी जीव, यानी द्वितीयक उपभोक्ता। अब चूहे को कौन खाएगा? मान लीजिए चूहे को शेर या फिर किसने खाया? शेर या फिर हमारा बिल्ली ने खाया। तो बिल्ली हमारे और शेर हमारे हुए तृतीयक उपभोक्ता। क्यों हुए तृतीयक उपभोक्ता? क्योंकि चूहा हमारा मांसाहारी था, ठीक है, मांसाहारी था, और उसे फिर एक और मांसाहारी ने खा लिया, तो वो हुए हमारे तृतीयक उपभोक्ता। तृतीयक उपभोक्ता जो होते हैं ये पर्यावरण में सर्वोच्च उपभोक्ता होते हैं, यानी सबसे बड़े मांसाहारी होते हैं। ये उन्हीं का मांस खाते हैं जो पहले मांसाहारी रहे हों, ठीक है, जो पहले मांसाहारी रहे हों। फॉर एग्जाम्पल के लिए चूहे ने टिड्डे को खाया था, चूहे ने टिड्डे को खाया था, लेकिन टिड्डा तो शाकाहारी था। अब शेर ने मान लीजिए चूहे को खाया या फिर शेर ने लोमड़ी को खाया, लेकिन लोमड़ी तो शाकाहारी नहीं थी, लोमड़ी मांसाहारी थी, और मांसाहारी का मांस खाने वाला मांसाहारी होगा हमारा शेर, यानी तृतीयक उपभोक्ता। अब शेर मर गया या फिर बिल्ली मर गई तो उस पर कीट आकर बैठ जाएंगे, कीट उसे खा खा कर मिट्टी में मिला देंगे। जब मिट्टी में मिला देंगे तो उस मिट्टी से क्या होगा? पौधे उत्पन्न होंगे, यानी वनस्पतियां उत्पन्न होंगी। तो फिर से हमारा किसका उत्पादन हुआ? वनस्पतियों का उत्पादन हुआ। तो ये हुआ हमारा जैव भू रासायनिक चक्र, यानी हमारा जैव भू रासायनिक चक्र पूरा हो गया। इसे कहते हैं जैव भू रासायनिक चक्र। तो इस वीडियो के अंतर्गत हमने पढ़ा जलमंडल, स्थलमंडल क्या है, हमारा पर्यावरण, आखिरकार पर्यावरण किन किन घटकों से मिलकर बना है, और जैव भू रासायनिक चक्र को देखा। ठीक है, पर्यावरण की वीडियो इसी प्रकार आती रहेंगी। एक वीडियो में हम क्वेश्चन आंसर कर लेंगे, जब हमारी लगभग पांच या सात वीडियो हो जाएंगी तो सभी के मिलाकर एक क्वेश्चन आंसर वीडियो ले आऊंगा, जिससे कि आपको कॉन्फिडेंस डेवलप होगा। ठीक है, ये आने वाले एग्जाम जैसे हमारा सी टेट है, यूपी टेट है, बी एड वाले एग्जामों के लिए हेल्पफुल रहेगा, और गवर्नमेंट एग्जामों के लिए तो हेल्पफुल रहेगा ही। ठीक है, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक आप रिवीजन कीजिए, और जिस बच्चे को नोट्स चाहिए वो मेरा व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन कर ले या फिर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर ले। मैं सजेस्ट करूंगा कि वो व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन करे, क्योंकि टेलीग्राम पर बहुत ज़्यादा चैटें वगैरह होती रहती हैं। ठीक है, वो व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन कर ले।
व्हाट्सअप ग्रुप वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में होगा, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर मेरा आपको व्हाट्सअप नंबर दिख रहा हो तो उस पर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको व्हाट्सअप ग्रुप में डाल दूंगा। ठीक है, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो, जब तक कीजिए रिवीजन और नोट्स के लिए व्हाट्सअप कीजिए। ठीक है, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.